Hello students, कैसे हैं आप सब? चलिए स्टार्ट करते हैं आज की कार्यपत्रिका। आज की कार्यपत्रिका है आपकी कार्यपत्रिका नंबर 93 बी EVS की worksheet है ये आपकी क्लास फिफ्थ की डेट है और 21 अक्टूबर। सब्जेक्ट है आपका लुकिंग अराउंड, टेक्स्ट बुक से ली गई है और यूनिट है आपकी सुनीता इन स्पेस। यहाँ पे आपको अपना नाम और यहाँ पे आपको अपने टीचर का नाम लिखना है। प्या-, नमस्ते प्यारे बच्चों, हम आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। प्यारे बच्चों, आपने अंतरिक्ष यात्रियों के चित्र देखे होंगे जिनमें उन्हें अंतरिक्ष यान के अंदर और बाहर हवा में तैरते हुए दिखाया जाता है, परंतु पृथ्वी की सतह पर हमारे पैर मजबूती से टिके होते हैं क्योंकि पृथ्वी के पास एक अनोखी शक्ति है जो वस्तुओं और प्राणियों को अपनी सतह की ओर खींचती है। इसी शक्ति को गुरुत्वाकर्षण बल कहा जाता है। क्या कहा जाता है बच्चों? गुरुत्वाकर्षण बल। यह गुरुत्वाकर्षण बल इसे इंग्लिश में कहते हैं ग्रेविटेशनल फोर्स, चंद्रमा और अंतरिक्ष में नहीं है। कहाँ नहीं है बच्चों? ना चंद्रमा में है, ना ही हमारे स्पेस में है। नीचे दिए गए चित्रों को ध्यानपूर्वक देख, देखिए और पता लगाइए कि किन वस्तुओं को पृथ्वी अप-, अपने गुरुत्वाकर्षण बल के कारण अपनी सतह की तरफ खींच सकती है और किन्हीं, किन्हें नहीं, तथा नीचे दिए गए तालिका को पूरा कीजिए। तो देखिए नीचे तालिका दी गई है, इसको पूरा करना है। ठीक है बच्चों, तो चलिए पहले हम इनके नाम लिख लेते हैं। ये है बच्चों पतंग, ठीक है, और ये है बादल, ये है पक्षी, ये है आपकी तितली, ये है चंद्रमा, चांद भी बोलते हैं जिसे हम, ये है सूरज। ठीक है, तो पतंग को पृथ्वी अपनी ओर खींच सकती है, इसलिए पतंग को आप यहाँ लिख देंगे। ठीक है, बादल को अपनी ओर पृथ्वी नहीं खींच सकती, इसलिए बादल को यहाँ पे लिखेंगे। पक्षी को पृथ्वी अपनी ओर खींच सकती है, इसलिए यहाँ पे लिखेंगे। सूरज को नहीं खींच सकती, इसलिए यहाँ लिखेंगे। चांद को भी नहीं खींच सकती, इसलिए यहाँ पे लिखेंगे। और फिर तितली को खींच सकती है तो इसलिए यहाँ पे लिखेंगे। ठीक है, मतलब पतंग, पक्षी और तितली इस वाले बॉक्स में आएगा, सूरज, चांद और बादल वो इस वाले स्थान पे आएगा। ठीक है बच्चों, तो चलिए आगे चलते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ। क्या आपने कभी सोचा है कि अगर हमारी पृथ्वी के पास गुरुत्वाकर्षण बल ना हो तो हमारा जीवन किस प्रकार प्रभावित हो सकता है? नीचे दिए गए चित्रों, चित्र देखकर अंदाजा लगाइए और अपने टीचर की सहायता से किन्हीं पांच बिंदु को अपनी कॉपी में लिखिए। गुरुत्वाकर्षण बल के साथ पृथ्वी, अगर पृथ्वी में गुरुत्वाकर्षण बल है तो उसके साथ हमारा जीवन कैसा होगा बच्चों? देखिए हमने पेड़ लगाया, पेड़ भी एक जगह पे है। ठीक है, यहाँ पे हमने बिल्डिंग्स बना रखी है, फैक्ट्रीज बना रखी है, वो भी एक जगह पे है। मेट्रो चल रही है, ट्रेन चल रही है, ये सारी भी एक जगह पे चल रही है। बिल्डिंग्स हैं, घर हैं, घर हैं, सब एक जगह है। हम एक जगह बैठ सकते हैं। लेकिन अगर हमारी पृथ्वी पे अगर गुरुत्वाकर्षण बल नहीं हुआ तो कैस क्या होगा? तो देखिए क्या होगा, हम भी हवा में उड़ने लगेंगे, पेड़ भी हवा में उड़ने लगेंगे, ठीक है, सारी बिल्डिंग्स भी हवा में उड़ने लगेगी, फैक्ट्रीज़ वगैरह भी हवा में उड़ने लगेंगे, घर वर सब हवा में उड़ने लगेंगे, मेट्रो, ट्रेन, बस, कार सब हवा में उड़ने लगेगी। ठीक है ना, तो ये होता, ये है फ़र्क आपके गुरुत्वाकर्षण बल का। तो चलिए अब इसका आंसर देख लेते हैं जो कि आपको अपनी कॉपी में लिखना है।
देखिए बच्चों, ये पांच पॉइंट आप लिखेंगे। पहला पॉइंट आप लिखेंगे, हम एक जगह नहीं बैठ पाएंगे, ठीक है। पेड़ पौधे एक स्थान पर नहीं रह पाएंगे, हम वाहन का प्रयोग नहीं कर पाएंगे, हमारे घर भी एक जगह नहीं टिक पाएंगे, कोई भी वस्तु एक जगह नहीं टिक पाएगी और मैं इधर उधर, और मैं की जगह आएगा और वह इधर उधर इधर उधर भागती रहेगी, ठीक है, भागती रहेगी। ठीक है बच्चों, तो ये हो गई आपकी आज की ईवीएस की worksheet. अब देख लेते हैं कि आगे क्या दिया गया है। प्यारे बच्चों, पृथ्वी के प्ररूप ग्लोब पर एक कृत्रिम रेखाएं बनाई गई हैं। कृत्रिम का मतलब होता है जो कि नेचुरल नहीं है, जैसे कि कर्क रेखा, मकर रेखा, भूमध्य रेखा, ये काल्पनिक रेखा है। ये क्या है बच्चों? काल काल्पनिक रेखा है, मतलब सोची समझी हुई रेखाएं, ये रियल में नहीं बनी हुई हैं, वास्तव में पृथ्वी पर मौजूद नहीं है, परंतु किसी स्थान के वास्तविक भौगोलिक स्थिति जानने के लिए इन्हें ग्लोब पर अंकित किया गया है। मतलब किसी भी जगह किसी भी जगह का भौगोलिक स्थिति जानने के लिए किसी भी चीज़ का वो हम इसलिए ग्लोब पर इनका यूज़ करते हैं। तो अब देख लेते हैं कि बच्चों अभिभावकों के लिए क्या सुझाव दिया गया है। गुरुत्वाकर्षण बल के महत्व पर बच्चों के साथ चर्चा कीजिए। तो बच्चों ये थी आपकी आज की worksheet. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बच्चों, टेक केयर।